हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आपका अपने, आपके अपने channel study with mind maps and voice notes में। आज हम चर्चा करेंगे मध्य प्रदेश में प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड द्वारा पुलिस कांस्टेबल के लिए जो 2017 में पेपर लिया गया था, उसमें से 19 अगस्त का जो पेपर था पहले शिफ्ट के, इसमें जो जीएस और जीके के क्वेश्चन थे, इसके बारे में आज हम देखेंगे कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे गए थे और उनके आंसर क्या दिए थे पीईबी द्वारा। तो आइए हम शुरू करते हैं। जो कि आप देख रहे हैं यहाँ पे एक क्वेश्चन पूछा गया था, मानवाधिकार दिवस किस दिन मनाया जाता है? 1 सितंबर, 10 नवंबर, 10 दिसंबर और 15 जुलाई ऑप्शन में था। इसका राइट आंसर था 10 दिसंबर को मनाया जाता है। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, तो इसमें था विदिशा किस नदी के तट पर स्थित है? A Ravi, B Son, C Ken और डी बेतवा। जिसका राइट आंसर है बेतवा नदी। जी हाँ, विदिशा बेतवा नदी के तट पर स्थित है। इतिहास के अनुसार किसने ग्वालियर की स्थापना की थी? इसके ऑप्शंस दिए थे राणा सिंह, सम्राट अशोक, राजा विक्रमादित्य और सूरज सिंह। इसका सही आंसर है सूरज सिंह। अगला क्वेश्चन देखते हैं, आइए। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी की जीवनी मोदी एक तारे का अतुल्य उदय के लेखक हैं। ऑप्शन थे राजदीप सरदेसाई, तरुण विजय, राजीव श्रीवास्तव और रजत शर्मा। तो इसका सही आंसर जो दिया था वो था तरुण विजय। ये देखिए। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड की स्थाप का मुख्यालय कहाँ स्थित है? इसके ऑप्शंस थे चेन्नई, बेंगलुरु, देवास और कोरापुट। तो जैसा कि हम सभी जानते हैं, हिंदुस्तान एरो एरोनॉटिक्स लिमिटेड का मुख्यालय जो है आपका बेंगलुरु में स्थित है। ये देखिए। आइए और देखते हैं, भारत में कुल कितने केंद्र केंद्र शासित प्रदेश हैं? ऑप्शन था 11, 10, 12 और 7। जी, भारत में कुल 7 केंद्र शासित प्रदेश हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन में था उन्नीस सौ उनचास, उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ सत्ताईस या 1935। तो इसका सही आंसर था भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना हुई थी सन 1935 में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, आइए। केंद्र सरकार के वित्त मंत्रालय में मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन है? तो मुख्य आर्थिक सलाहकार के बारे में पूछा था, तो इसमें ऑप्शन दिया था अरविंद सुब्रमण्यम, संजीव सान्याल, सुब्रमण्यम स्वामी और रघुराम राजन। तो इसका सही आंसर था संजीव सान्याल। जी, केंद्र सरकार के मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन थे वित्त मंत्रालय के? संजीव सान्याल। अभी लेटेस्ट में क्या है ये आपको देख लेना है, यही है तो यही आंसर रहेगा।
अगला, संस्कृत के लिए 2014 के साहित्य अकादमी पुरस्कार के विजेता के रूप में किसे नामित किया गया था? तो पूछा है संस्कृत 2000 संस्कृत के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार 2014 के लिए नामांकित किसे किया गया था? ऑप्शन थे रामजी ठाकुर, मिथिला प्रसाद त्रिपाठी, प्रभुनाथ द्विवेदी और रामशंकर अवस्थी। तो कौन थे जी? प्रभुनाथ द्विवेदी। संस्कृत संस्कृत के लिए इन्हें, संस्कृत में लिखने के लिए इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार 2014 प्रदान किया गया था, प्रभुनाथ द्विवेदी। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्या है? किसने ओरछा के चतुर्भुज मंदिर का निर्माण करवाया था? ओरछा के चतुर्भुज मंदिर का निर्माण किसने कराया था? ऑप्शन दिए थे सतपुड़ा राजा, बुंदेला राजपूतों द्वारा, राजा विक्रमादित्य द्वारा या राजा भोज द्वारा। तो इसका सही आंसर था बुंदेला राजपूत द्वारा कराया गया था। जी, किसका मंदिर का? ओरछा के चतुर्भुज मंदिर का निर्माण बुंदेला राजपूतों द्वारा कराया गया था। अगला देखते हैं क्या है, विंध्याचल श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी पूछी गई थी। इसमें ऑप्शन दिए थे बैल चोटी, मिकाई श्रेणी, कैसल केड़ श्रेणी या गुडविल चोटी। तो इसका आंसर था गुडविल चोटी। विंध्याचल श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी गुडविल चोटी। अगर पूछे इस बार तो बिल्कुल लगा देना आंसर सही। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय सेना के प्रमुख कौन हैं? General Vikram Vikram Singh, general Dalbir Singh, general Bipin Rawat या जनरल दीपक कपूर। तो उस समय थे, सही आंसर था जनरल बिपिन रावत। जैसा कि आप सब जानते हैं अभी दुर्घटना में <clears throat> इनकी उनकी मिसेज की मृत्यु हो गई थी, ये सीडीएस बन चुके थे। तो अभी के जो भारतीय सेना के प्रमुख हैं लेटेस्ट, उसको आपको आप कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट करना है। इतनी जानकारी तो रखनी पड़ेगी आपको। एक आगे देखते हैं, आगे और कौन से क्वेश्चन दिए थे इसमें। जी ये मन केंद्रीय पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के क्लाइमेट स्मार्ट विलेज प्रोजेक्ट में मध्य प्रदेश के कितने गांव शामिल किए गए हैं, ये आया था। ऑप्शन थे 50, 90, 80 और 60। तो इसका सही आंसर है 60। अगला देखते हैं, भारत की परमाणु सक्षम परमाणु सक्षम मिसाइल अग्नि 5 का 2016 में से परीक्षण किया गया था। कौन से द्वीप द्वारा परीक्षण किया गया था अग्नि 5 का 2016 में, ये बताना था इसमें। ऑप्शन थे मुनरो द्वीप, श्री रंगरम द्वीप, अब्दुल कलाम द्वीप और हैवलॉक द्वीप। इसका सही आंसर था अब्दुल कलाम द्वीप, जहां से प्रक्षेपण इसका किया गया था। और देखते हैं कौन से क्वेश्चन आए थे, आइए।
राष्ट्रीय प्रतीक पर निम्न में से कौन से शब्द अंकित नहीं है? राष्ट्रीय प्रतीक पर पूछा है, नेशनल एम्बलम जो है उसमें कौन सा शब्द इसमें से अंकित नहीं है, ये बताना था हमें। ऑप्शन थे सत्यमेव जयते, वंदे मातरम, जनगण मन, भारत माता की जय। तो सत्यमेव जयते अंकित है। कौन सा शब्द अंकित है? सत्यमेव जयते अंकित है। अगला देखते हैं क्वेश्चन, आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं आपका। जी हाँ, ये है, विभाजन परिषद के अध्यक्ष कौन थे? विभाजन परिषद, पार्टीशन काउंसिल का जो अध्यक्ष थे वो कौन थे, ये पूछा है। A Lord Mountbatten, B Jawaharlal Nehru, C M A Jinnah और डी वीपी मेनन। कौन थे विभाजन परिषद के अध्यक्ष, ये पूछा है। तो इसके विभाजन परिषद के अध्यक्ष थे लॉर्ड माउंटबेटन। जी सही जवाब है लॉर्ड माउंटबेटन। चलिए अभी इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं, नहीं ज़्यादा लंबा हो जाएगा। आपको यह वीडियो कैसा लगा, लाइक और शेयर, लाइक और कमेंट के माध्यम से हमें जरूर अवगत कराएं। जल्दी आपसे मुलाकात होगी। धन्यवाद।